Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC Library. So आज के सिलेक्शन में हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के एक जजमेंट की, जिसने बोला है कि इंडिया के मतलब भारत के हर पुलिस स्टेशन में CCTV इंस्टॉल होना चाहिए। और ये जो जजमेंट आया है तो उसका ये बेस बना है DK Basu versus states of West Bengal वाला केस। और ये जो जजमेंट आया है कि CCTV इंस्टॉल होना चाहिए हर पुलिस स्टेशन में, ये मेनली फोकस करता है जो कस्टोडियल जो डेथ हो जाती है, मतलब जो कस्टडी में जो प्रिजनर होते हैं उनके जब कस्टडी ले जाते हैं तो उन पर कुछ टॉर्चर होता है। सो टॉर्चर को रोकने के लिए ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया थी ताकि जो जो टॉर्चर होता है वो थोड़ा और कम हो सके और इसमें कुछ गिरावट आ सके। Because N C R N C R B का कुछ डेटा है, उसमें पता चलता है कि जो कस्टोडियल जो डेथ होती है उनमें मेनली जो रीज़न होता है वो जो टॉर्चर का होता है, जो पुलिसमैन जो टॉर्चर करते हैं वो एक मेनली रीज़न होता है। सो इस लेक्चर में जानेंगे custodial death के बारे में, प्लस इस DK Basu versus states of West Bengal वाला इस केस के बारे में। Then ये न्यूज़ तो मैंने बता दी कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट था कि सभी स्टेट्स, यूटीज एंड टेट यू और यूनियन टेरिटरी जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आती हैं उन सभी में CCTV, जिसको क्लोज सर्किट टेलीविज़न बोलते हैं, मतलब CCTV का पूरा नाम क्लोज सर्किट टेलीविज़न, ये याद रखना। कैमरा इंस्टॉल होने चाहिए इन ईच और एवरी पुलिस स्टेशन, मतलब स्टेट और यूटीज़ के जितने भी पुलिस स्टेशन हैं सभी में ये CCTV इंस्टॉल होने चाहिए। सो इसमें इस जजमेंट ने, सुप्रीम कोर्ट के ये जजमेंट ने ऐसा बोला है। सो, और इसके बाद ही, इसके तुरंत बाद ही बॉम्बे हाई कोर्ट ने बोला है कि जो CCTV कैमराज हैं वो सभी पुलिस स्टेशन होने चाहिए और direct cops to maintain daily. और इसके अलावा मतलब पहले ये सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दे दिया कि ये CCTV इंस्टॉल हो जाए, और उसी के बाद ही बॉम्बे हाई कोर्ट ने बोला है कि CCTV तो इंस्टॉल होनी चाहिए, उसके अलावा जो मेंटेन डेली रजिस्टर रजिस्टर है उसको और मेंटेन करना पड़ेगा, मतलब CCTV प्लस डेली रजिस्टर, ये बॉम्बे हाई कोर्ट ने बोला है सभी पुलिस स्टेशन के लिए। सो ये इसमें और इसमें एड, एडिशन आया है, सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो इसमें हो गया कि states and UT should ensure TV CCTV cameras install in each and every police station. तो स्टेट यूटी सभी उनको इंश्योर करना पड़ेगा कि उनके सभी पुलिस स्टेशन में CCTV इंस्टॉल होने चाहिए। एट एंट्री और एग्जिट पॉइंट पर, मतलब एंट्री पॉइंट पर हो गया, प्लस एग्जिट पॉइंट हो गया, और मेन गेट हो गया, लॉकअप्स हो गई, कॉरिडोर, लॉबी, रिसेप्शन, मतलब जितने भी एरिया जो मेन मेन एरिया उन सभी पर तो CCTV होने चाहिए। और जो आउटसाइड the lockup, जो लॉकअप रूम के अंदर भी होने, प्लस लॉकअप रूम के बाहर भी CCTV इंस्टॉल होना चाहिए, so that no part is left uncovered, मतलब पुलिस स्टेशन का कोई भी पार्ट कोई भी पार्ट मतलब CCTV से अनकवर्ड नहीं होना चाहिए, मतलब CCTV की जो नज़र है उससे बाहर नहीं जाना चाहिए, ये बोलना है सुप्रीम कोर्ट का। सो, इसके अलावा आप यूपीएससी को टेलीग्राम, फेसबुक और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक्स नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। सो, इसका जो बैकग्राउंड है, ये जो जजमेंट आया उसका मेन बैकग्राउंड है DK Basu versus state of West Bengal वाला केस है। तो उसी में ही बोला गया था, सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि CCTV इंस्टॉल होना चाहिए सभी पुलिस स्टेशन में and prisoner to check human rights on the base. और मेन ये था कि जो इसमें ह्यूमन राइट्स का इश्यूज आ रहा था उसमें एब्यूजन हो रहा था, because जो कोई भी पुलिस स्टेशन में जो भी प्रिजनर आते थे उनके ऊपर काफ़ी टॉर्चर होता था, तो इससे उनके ह्यूमन राइट्स है वो एब्यूज हो रहे थे। सो ये काफ़ी टाइम पहले ये केसेज आया था, बट इसको ढंग से इसकी इम्प्लीमेंटेशन ढंग से नहीं हो रही थी, तो बीच बीच में ऐसे जजमेंट आने लगे। सो हाल फिलहाल में इसको और ज़्यादा तवज्जो दिया, because lockdown के दौरान मतलब कोरोना जो पेंडेमिक चला तो कोरोना पेंडेमिक लॉकडाउन के दौरान साउथ इंडिया में, मतलब साउथ इंडिया के तमिलनाडु में एक फादर और सन की जो डेथ हुई थी कस्टडी, कस्टडी में, तो उसके बेसिस पर उसी की उनकी दोनों की डेथ के बेसिस पर ही ये आया। तो ये इन दोनों फादर और सन की बेसिस है, ये फादर है और ये सन है, तो इन दोनों की डेथ पुलिस स्टेशन में हुई थी। सो इसी केसेस को बेसिस पर लेकर ही उन्होंने बोला है कि implementation of DK Basu judgement, तो मतलब सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि DK Basu का जो जजमेंट है अगर उनको इम्प्लीमेंटेशन करेंगे तो can protect against the custodial torture. तो जो custodial टॉर्चर है या जो डेथ है उसके, उसके अगेंस्ट में ये इम्प्लीमेंटेशन होगा DK Basu, ऐसा बोलना है सुप्रीम कोर्ट का। तो इसी को चीज़ को बेसिस पे बनाते हुए चल रहे हैं। सो इसके अलावा मैं और डिटेल्स देखते हैं। सो CCTV सिस्टम वो सभी इंस्टॉल होना चाहिए विद नाइट विजन, मतलब नाइट विजन की फैसिलिटीज़ में होनी चाहिए with audio and video footage, मतलब वीडियो तो होती है तो उस वीडियो के साथ साथ ऑडियो की भी फैसिलिटी उसमें होगी। Then it's cell mandatory, और उसमें मैंडेटरी का है सेंटर स्टेट और यूटीज़ को बोला गया है कि ऐसे सिस्टम परचेज करो जहाँ पर जहाँ मतलब जो, जो स्टोरेज जो कैपेसिटी है वो मैक्सिमम पीरियड कितनी होनी चाहिए, एटलीस्ट एक साल तक की मैक्सिमम पीरियड कैपेसिटी होने, ऐसे सिस्टम को परचेज करने को बोला है कोर्ट ने। Then इसके अलावा ये बोला है कि जो भी सेंटर की जितनी भी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी हैं वहाँ पर भी CCTV कैमरे इंस्टॉल होने चाहिए। लाइक कौन कौन सी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी होगी, सीबीआई हो गया जिसको सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन बोलते हैं, then ED हो गया information informant enforcement directorate, then national investigation agency को एनआई बोलते हैं। Then तो इसी ऐसे ही सभी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी में भी CCTV कैमरा और इंस्टॉल होने चाहिए। Which conduct interrogation have the power to arrest, या जिनके पास पावर टू अरेस्ट है या जो कंडक्ट इंटरोगेशन कंडक्ट करती हैं उन सभी इंस्टीट्यूशन, इन सभी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी में CCTV इंस्टॉल होने चाहिए, ऐसा कोर्ट ने बोला। और सेंटर की ये सेंटर की ये ड्यूटी बनती है और इसको मैंडेटरी बोला है। और सेंटर इन सब चीज़ों को इंश्योर करेगा कि ये सब चीज़ें टाइम पे और ठीक तरीके से इंस्टॉल हो रही हैं कि नहीं। सो, इसके अलावा इसमें देखते हैं custodial death. जो custodial death क्या होती है? सो custodial death होती है जो पुलिस कस्टडी में किसी इंसान की डेथ हो जाती है उसी को custodial death हो जाती है। सो कस्टडी में जिसकी डेथ हो रही है, जो पुलिस के द्वारा पुलिस ब्रूटलिटी या पुलिस टॉर्चर जिसको बोलते हैं, उसके द्वारा जिसकी डेथ हो रही है उसको custodial death बोला जाता है। So N C F national crime record bureau जो इसको एन सी बी बोलते हैं, उसके डा-, उसके डाटा के अकॉर्डिंग 2000 से लेकर 2018 के बीच में ऐसे 1727 केसेस हैं जो रजिस्टर हुए। उन सभी 1727 केसेस में सिर्फ 26 पुलिसमैन को ही, को ही कन्विक्ट किया गया है। तो पिछले 18 साल में, 17-18 साल में सिर्फ 26 पुलिसमैन को ही कन्विक्ट किया गया ऐसे सत्तर हज़ार, सॉरी, सत्रह सौ सत्ताईस केसेस में। तो ये आप देख सकते हैं कि कितना कम रेशो है कि केसेस तो काफ़ी सारे रजिस्टर हो गए हैं, बट इन सभी केसेस में 26 से 26 पुलिसमैन को ही कन्विक्ट किया गया है। सो और इसके अलावा only 4.3% of the 70 death, so 2018 में जितने भी 70 जो डेथ हुई थी उनमें से 4.3% ही वो कस्टडी की डेथ में जो custodial death की वजह से हुई थी, जिसमें इंजरीज आ जाती हैं ड्यूरिंग कस्टडी में आ जाए या फिजिकल असॉल्ट होता पुलिस के द्वारा। तो ये डेटा दिया गया है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा। सो ये गवर्नमेंट का डेटा काफ़ी रिलाय, आप इसको मेंस आंसर राइटिंग में इसको यूज़ कर सकते हैं। Then इसके अलावा इसके रीज़न क्या आ सकते हैं जो लो कन्विक्शन रेट चल रहा है, तो इसका मेनली रीज़न हो सकता है कि जो सुसाइड है, तो इस जैसे ये सब स्टडी मतलब जैसे custodial death होती है या टॉर्चर होता है, उसको custodial death ना बता के ऐसे सुसाइड या जो डेथ जो हॉस्पिटल ट्रीटमेंट के दौरान जो होता है उसको हॉस्पिटल ट्रीटमेंट के दौरान जो डेथ होती है उसको बता देते हैं कि ये, ये हॉस्पिटल ट्रीटमेंट के दौरान हुई है या ये सुसाइड की है उस आदमी ने, तो उसको इस वजह से एक एक तरीके से इसको छिपाते हैं। Then इसके अलावा जो पुलिस डिपार्टमेंट के ऊपर जो स्पॉट बनता है, जो काला धब्बा हो जाता है, उसको क्लियर करने के लिए ऐसे सारे ऐसे, ऐसे काफ़ी सारे केसेस को ना और रजिस्टर ही नहीं किया जाता। तो ऐसे इस, इस, सो इस चीज़ की वजह से जो रजिस्ट्रेशन है, जो ऐसे केसेस है वो काफ़ी कम रजिस्टर होते हैं। तो ये एक मेन ये पॉइंट है। सो इसी वजह से लो कन्विक्शन रेट हुआ। प्लस अगर किसी पुलिस डिपार्टमेंट के किसी पुलिस पर्सनल पर केसेस होता है, इससे पुलिस डिपार्टमेंट की बदनामी तो होती है। सो उस चीज़ से बचने के लिए इन, इन ऐसे केसेस को ज़्यादा जल्दी रफा दफा कर देता हूँ और ढंग से इसमें जजमेंट नहीं आता। Then इसके अलावा reason behind the custodial violence, और तो इसके पीछे और रीज़न क्या होते हैं, तो सबसे मेन सबसे बड़ा मेन रीज़न है कि स्ट्रॉन्ग लेजिस्लेशन है उसकी एब्सेंस होना। Because जब स्ट्रॉन्ग लेजिस्लेशन स्ट्रॉन्ग लेजिस्लेशन होता हो नहीं होगा तो पुलिस जो पुलिस जो पुलिस पर्सनल है वो एकदम as a as a superior की तरह वर्क करेंगे, तो उनके ऊपर because उनके ऊपर कोई भी अथॉरिटी नहीं होगी, तो वो एक तरह का as a highest super superior authority की तरह वर्क करेंगे अगर उनके ऊपर कोई भी फोर्स अगर कोई भी पावर वर्क नहीं करेगी तो एज ए सुपीरियर की तरफ करेंगे और वो अपने हाथ में कानून को भी ले सकते हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। देन इसके अलावा इंस्टीट्यूशनल चैलेंज है, काफ़ी इंस्टीट्यूशनल है कि लाइक जो वर्क फोर्स है वो काफ़ी ज़्यादा होना, प्लस उनके ऊपर प्रेशर भी ज़्यादा होना, पॉलिटिकल प्रेशर हो गया, प्लस और जो पब्लिक जो पब्लिक मीटिंग है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, एंड जो क्राइम रेट को थोड़ा और उसको डिपेंड करना, उसको डिफेंड करना, बाकी अदर थिंग चीज़ों की वजह से जो इंस्टीट्यूशनल चैलेंज आ रही है, जो ये जो पुलिस रिफॉर्म है, जो पुलिस रिफॉर्म काफ़ी टाइम से नहीं हुआ, सो ये सारी चीज़ें इन इंस्टीट्यूशनल चैलेंज में आ जाती हैं। देन इसके अलावा although India has signed the United Nation Convention against torture, मतलब इंडिया ने यूनाइटेड नेशन का कन्वेंशन अगेंस्ट टॉर्चर है जो इन 1997 है उसको साइन तो किया है बट उसको रेटिफिकेशन नहीं किया अब तक उसको रेटिफिकेशन। तो एक ये भी मोरल तरीके से इंडिया के ऊपर वो नहीं आता कि अगर हम इंडिया ने उसको रेटिफिकेशन नहीं, नहीं किया तो इंडिया के ऊपर वो एक मोरल रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आती। देन इसके अलावा इसके कॉन्स्टिट्यूशनल डायमेंशन देख लेते हैं कस्टडी custodial डेथ के बारे में, क्या वो इससे कौन कौन से हमारे जो आर्टिकल्स हैं या जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो एब्यूज हो रहे हैं। तो इनमें से जो करंट डायरेक्शन आई है सुप्रीम कोर्ट के, उसमें सबसे मेन रीजन मेन जो लिया गया वो आर्टिकल 21 लेगा, जो कि एक फंडामेंटल राइट है। तो इसके अलावा आर्टिकल 21 जो कि protection of life and personal liberty. So अगर किसी पुलिस पर्सनल के द्वारा उस किसी वो टॉर्चर किया जा रहा है कस्टडी में या उसमें लॉकअप में, तो उस आदमी की जो पर्सनल लिबर्टी है वो हट हो रही है, तो इसकी वजह से वो पर्सनल लिबर्टी वो आ गया फंडामेंटल राइट्स में, तो इससे वजह से फंडामेंटल राइट्स उस आदमी के हर्ट हो रहे हैं, एब्यूज़ किए जा रहे हैं। तो एक मेन रीज़न तो हो गया तो कि उसके फंडामेंटल राइट्स को हर्ट किया जा रहा है। उसके अलावा Supreme Court has itself provide the list of some rights cover under art. उसके अलावा आर्टिकल 21 में और भी राइट्स दे रखे हैं जिसकी वजह से इन सब custodial death को और रोका जा सकता है। लाइक इस, इसमें ही कुछ दे रखे हैं, like right against solitary confinement, right against handcuffing, मतलब ये इसका राइट है कि इसमें हैंडकफिंग के अगेंस्ट में बोला था भाई को जब तक उसके पास कोई भी ऑफिशियल ऑर्डर नहीं होगा पुलिस पर्सनल के पास तो वो किसी भी आदमी को गिरफ्तार नहीं करता। इसके राइट अगेंस्ट custodial डेथ, तो उसके पास ये भी राइट्स है। तो ऐसे काफ़ी सारे लिस्ट दे रखी थी कि राइट टू गो ऑबरेंट, मतलब आर्टिकल 21 में ये सारे, सॉरी आर्टिकल 21 में ये सारे राइट्स हैं। तो उन सभी राइट्स में ये राइट्स भी दिए कि right against solitary confinement, right against handcuffing, right against custodial, तो ये सारे आर्टिकल 21 में आते हैं। इस चीज़ की वजह से उस आदमी का आर्टिकल 21 जो कि फंडामेंटल राइट्स है वो हट हो रहा है। तो इस जो फंडामेंटल राइट्स हट होगा तो उस, उस केस में सुप्रीम कोर्ट बीच में आएगा और उस आदमी के फंडामेंटल राइट्स को डिफेंड करेगा अगेंस्ट द इंडियन गवर्नमेंट और पुलिस डिपार्टमेंट। सो इस चीज़ को याद रखना।
Then right to counsel is also fundamental right under article 22 clause 1 of the Indian constitution. तो राइट टू काउंसल भी ऑल्सो फंडामेंटल राइट्स है, तो उसको भी डिफेंड करेगा सुप्रीम कोर्ट। इसी चीज़ की वजह से जो dk basu cases में बोला गया है कि, कि वो जो CCTV केस, जो CCTV है उनको जल्दी जल्दी इंस्टॉल किया जाए हर पुलिस स्टेशन में। सो ये उसका बेसिस है। सो इन सब चीज़ की ज़रूरत भी क्या पड़ी है। सो इम्प्लीमेंटिंग द गाइडलाइन, जो कि एक गाइडलाइन है dk basu case में जो फिर जो सुप्रीम कोर्ट ने दिए हैं, तो उन गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग ही ये सब चीज़ें वर्क करनी पड़ेंगी। CCTV लाओ, प्लस ये सब और अदर चीज़ें भी करनी पड़ेंगी, तो ये सब गाइडलाइंस को फॉलो करना पड़ेगा। तो ये एक मेन रीज़न तो ये हो गया। देन इसके अलावा implementation of law commission of India two twenty two hundred seventy three report जो लॉ कमीशन की रिपोर्ट थी उसमें बोला है कि those accused of committing custodial torture be या मतलब जो custodial death में जो, जो कमिटेड है तो उसमें चाहे वो पुलिस वाला हो या मिलिट्री हो या पैरामिलिट्री पर्सनल हो, शुड बी क्रिमिनली उस चीज़ को जो मतलब किसी भी पुलिस या मिलिट्री या पैरामिलिट्री पर्सनल पर जब भी custodial death का जो लगेगा उसके ऊपर आरोप, तो उसको एज ए क्रिमिनल की तरह प्रोसिक्यूट किया जाए and facing mere administrative action establishing can effective deterrent. तो उसको बोला गया है कि जो भी जब, जब किसी पुलिस पर्सनल या मिलिट्री वाले पर custodial death वाला सीन चलता है तो उसके ऊपर एडमिनिस्ट्रेशन वाला मतलब जो एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेटिव जो ऑर्डर लिया जाता है वो ना लेके उसके ऊपर क्रिमिनल केसेस की तरह वो, वो प्रोसिक्यूट किया जाए। तो उसमें ये बताया गया इस रिपोर्ट में कि एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन वाली रिपोर्ट ना होते हुए उसके ऊपर क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन चलाया जाए, तो ये इसमें मेन बताया गया है। देन इसके बाद prisoner, prison reform are required, मतलब जो प्रिजन रिफॉर्म है वो ज़रूरी है। लाइक जो वो इसमें प्रिजन रिफॉर्म ये है कि एकदम काफ़ी सारा उसमें क्राउड ज़्यादा है, मतलब काफ़ी कम जगह में काफ़ी ज़्यादा लोग हैं, प्लस खाने की चीज़ें ठीक नहीं है, प्लस रहने की चीज़ ठीक नहीं है, वहाँ पर अनहाइजीनिक चीज़ें काफ़ी ज़्यादा हैं। तो जो पुलिस रिफॉर्म, प्रिजन रिफॉर्म वो काफ़ी ज़्यादा लाने पड़ेंगे। रिक्वायर्ड टू इंश्योरिंग ह्यूमन, जो इनह्यूमन कंडीशन आ जाती हैं, जो कि वो इतनी कम समय, एक इतनी कम जगह में, इतनी कम, कम सफाई में, और खाना की जो खाने की क्वालिटी वो कम बहुत ज़्यादा बेकार, तो उसकी एक तरह की इनह्यूमन कंडीशन होंगी। And security for the people in the custody, और मेन तो ये हो गया कि कस, उन पीपल्स की सिक्योरिटी जो कस्टडी में, तो एक ये हो गया। देन इसके अलावा unrestricted and regular access to independent and qualified person to place of detention for, तो मतलब इसमें बोला गया कि जी जो रेगुलर एक्सेस होना चाहिए जो एकदम क्वालिफाइड पर्सन हो उन जगह पर, मतलब कोई भी ऑफिसर हो या कोई भी ऐसा हो कि उन जगहों पर डेली या मंथली रेगुलर एक्सेस मिलना चाहिए उस, उसको इंडिपेंडेंटली, ताकि उस चीज़ों की इंस्पेक्शन करता रहे, ताकि इससे पता चल सके कि वहाँ की जो कंडीशन है वो किसी प्रिजनर के लिए ठीक है कि नहीं, अगर उस पर कोई टॉर्चर तो नहीं हो रहा, उसके अकॉर्डिंग जो केसेस में जो गाइडलाइन, जो गाइडलाइंस दी हैं उसके अकॉर्डिंग वो, वो पुलिस उसके अगेंस्ट में तो नहीं जा रहा। तो ऐसे ऑफिसर्स को या ऐसे पर्सनल को डेली इंस्पेक्शन या अनरिस्ट्रिक्टेड रेगुलर एक्सेस मिलना चाहिए, ये इस-, इसमें बोला गया।
देन इसके अलावा इसमें कुछ फैक्ट्स हैं कि government announce India top ten best performing police station for 2020। तो उसी में ये फैक्ट बताई कि गवर्नमेंट ने अभी में अभी अभी हाल फिलहाल में इंडिया के ऐसे top ten performing police station की लिस्ट जारी की है। तो इस लिस्ट में सबसे जो मणिपुर का आता है, तो इसमें सबसे इसमें मैं आपको बताता हूँ टॉप थ्री। तो टॉप थ्री में सबसे पहला आता है जिसने टॉप किया है इस लिस्ट में, तो मणिपुर का ही, मणिपुर डिस्ट्रिक्ट का, जो मणिपुर डिस्ट्रिक्ट कौन सा, थौबल डिस्ट्रिक्ट का ही पुलिस स्टेशन है, नोंगपोक सेकमई पुलिस स्टेशन। तो ये पहला नंबर का है जो इसने टॉप किया पूरी लिस्ट में, जो कि मणिपुर से जिसने टॉप किया इस लिस्ट को। सेकंड वाला आता है A W P H Surmangalam police station, जो कि सलेम सिटी ऑफ तमिलनाडु में है, जिसकी रैंक कितनी है, सेकंड है। Then third one is Kharsang police station, जो कि चेंगला डिस्ट्रिक्ट अरुणाचल प्रदेश में, तो टॉप थ्री में है, जिसमें से वन एंड थ्री है वो कहाँ के हैं, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स के हैं। तो इस चीज़ को आप याद रखना, टॉप थ्री में दो, दो ही सिर्फ नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स के हैं और एक साउथ इंडिया का है, तमिलनाडु A W P S Surmangalam police station. तो इस चीज़ को आप याद रखना, ये फैक्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं हमारे एग्ज़ाम के लिए। देन इसके अलावा सो आप UPSC library को सब्सक्राइब कर सकते हैं and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।